आपका बहुत बहुत स्वागत है Power Sharing Revive series में। स्टार्ट करते हैं बेल्जियम और श्रीलंका से। बेल्जियम एक छोटा सा देश है जो कि वेस्टर्न यूरोप में स्थित है और इसके आसपास Germany, Netherland, Luxembourg and France स्थित है और इसकी जनसंख्या एक करोड़ से थोड़ा सा ज्यादा है। अगर इसके कॉम्पोजिशन के बारे में बात करें तो जो 40% लोग हैं या फ्रेंच स्पीकिंग है, 59% डच स्पीकिंग और 1% जर्मन बोलने वाले लोग हैं। यही उसके कैपिटल यानी कि ब्राजील की बात करें तो यहाँ पर 80% जनता फ्रेंच स्पीकिंग है और 20% जनता डच स्पीकिंग है। यहाँ पर प्रॉब्लम्स ये है कि जो फ्रेंच कम्युनिटी है यह रिच और पावरफुल है, जबकि डच कम्युनिटी ज़्यादा रिच और ना ही ज़्यादा पावरफुल है और इसको बेनिफिट्स मिलता है लेकिन बाद में मिलता है। श्रीलंका की बात कर लें तो यह एक आइलैंड नेशन है जो कि हमारे भारत का एक दक्षिणी पड़ोसी है। इसकी कॉम्पोजिशन के बारे में बात करें जो 74% सिन्हाला बोलने वाले लोग हैं यह फॉलो करते थे बुद्धिज्म को, वही दूसरी तरफ तमिल बोलने वाले लोग थे जो फॉलो करते थे हिंदू और मुस्लिम को। 18% में से भी जो 13% है यह श्रीलंकन तमिल्स थे और बचे हुए 5% या इंडियन तमिल्स थे और जो 7% क्रिश्चियन है यह बोलते हैं तमिल और सिन्हाला। यहाँ पर प्रॉब्लम यह थी कि जो सिन्हाला स्पीकर है यह मेजॉरिटी में थे और यह डोमिनेट कर रहे थे तमिल स्पीकर्स को। श्रीलंका में मेजॉरिटिनिज्म का रूल फॉलो होता था, जहां पर 1948 में श्रीलंका आजाद होता है और 1956 में एक एक्ट को पास किया जाता है जहां पर सिन्हाला को एक ऑफिशियल लैंग्वेज घोषित किया जाता है। साथ ही साथ सिन्हाला लोग ही एप्लीकेंट हो गए जॉब और एजुकेशन के लिए। यही नहीं बल्कि प्रोटेक्ट एंड प्रमोट किए जाने लगा बुद्धिज्म को और जितने भी तमिल हैं यह अपने को अकेला महसूस करने लगे। उसके बाद यह लोग लॉन्च करते हैं पार्टीज को जहां पर तमिल को मान लेते हैं यह मेरी ऑफिशियल लैंग्वेज है। 1980s में डिमांड की जाती है कि सेपरेट करो तमिल एलम को। आउटकम यह मिलता है कि यह सिविल वार में बदल जाती है और इस सिविल वार को एंड किया जाता है 2009 में। एकोमोडेशन इन बेल्जियम 1970 1993 के बीच में संविधान को चार बार सुधारा जाता है। यह कहा जाता है कि number of Dutch speaking and French speaking minister equal होंगे इन द सेंट्रल गवर्नमेंट, जहां पर कुछ पावर सेंट्रल गवर्नमेंट से लेकर स्टेट गवर्नमेंट को दे दी जाती है और ब्राजील में फॉर्मेशन किया जाता है कम्युनिटी गवर्नमेंट का। Why power sharing is desirable? क्योंकि इसने कम किया है विवादों को सोशल ग्रुप्स में से। इसने शांति को मेंटेन साथ ही साथ स्टेबिलिटी ऑफ पॉलिटिकल ऑर्डर का बहुत ध्यान रखा है और ये लोकतंत्र की भावनाओं को समझती है। Form of power sharing, horizontal form जहां पर पावर को organs level of the government में बांटा जाता है, जैसे कि legislature, executive and judiciary. Vertical form जहां पर पावर को लेवल ऑफ द गवर्नमेंट में बांटा जाता है, जैसे कि सेंट्रल, स्टेट और local government. Power sharing among social groups, power sharing among different political parties and pressure group में बांटी जाती है। Chapter एंड। बाकी आप मेरी मेहनत के लिए एक लाइक और एक सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।